बुढ़ा बाप एक गाउं में एक आदमी रहता था जो बहुत बुढ़ा हो चुका था जिस बज़े से उसे काम दिखाई देता था और बहुत कमजोर हो गया था इसलिए अपनी बची कुछ जिन्देगी अपने बेटे के साथ बिता सके इसलिए सहर में रहे उसके बेटे के घर रहने चला गया बेटा एक सहर के छोटे मकान में रहता था मकान तो उसका छोटा था लेकिन उसके अंदर जो चीट थी वो मेहंगी थी उस मकान में बेटा, उसकी पतनी और उनका एक पांस साल का बच्चा या छोटा सा परिवार के साथ मिलका रहता था बुड़े पिता के आने से उनके परिवार का एक सदस्य और बढ़ गया यह पुरा परिवार रोज सुबा साम डाइनिंग टेवूल पर स्तान में खाना खाया करता बुड़ा पिता अपनी कमजोरी के चलते हमेशा खाने की चीज निचे गिराता रहता और कहीं बार कांच के वरतन भी तूट जाया कते थे कुछ दिनों तक तो वो हूँ और बेटे ने यह सब रहन किया लेकिन बाद में वे दोनों बुड़े की ऐसी हरकों से चिरने लगे एक दिन बेटे ने कहा कि इसा कब तक चलेगा हमें कुछ करना पड़ेगा उसकी पतनी भी इस बाद से सहमत हुई अगले दिन बेटा कहीं से एक पुराना मेज लेकर आया और घर के एक कोने में उसे लगा दिया और अपने पित्ता जी से कहा कि आप एहीं बेट कर खाना खाल लिया किजिए उन्होंने एक लकडी का बतन भी बनवाया जिसमें वे अपने बुड़े बाप को खाना देने लगे अपने काच के किमती बतन बचाने के लिए अपने पुरे बुड़े बाप को लकडी का बतन देने में उन्हें जरासी भी सर्म नहीं आई अब खाने का समय जब होता तो बुढ़ा बाप एक कोने में बेट कर खाना खाया करता और बाकी परिबार डाइनिंग टेबुल पर खाना खाया करता मगर उन पर जैसे कोई असर ही नहीं होता बुड़े का पोता भी यह नजर हमेशा देखता और वो अपने में ही खोया रहता एक दिन जब पती पतनी डाइनिंग टेबुल पर बेट कर खाना खा रहे थे तब उनका बच्चा जमिन पर बेट कर कुछ कर रहा था उन दोनों ने बच्चे के साथ में लकडी का टुकड़ा देखा लेकिन उन्हें कुछ समझ में नहीं आया कि बच्चे लकडी के टुकड़े के साथ क्या रख कर रहा है जब बच्चे के पिता ने उसे पुछा कि बेटा आओ खाना खालो तुम नीचे बेट कर क्या कर रहे हो तब बच्चे ने भूलापन से कहा अरे मम्मी पापा मैं आप दोनों के लिए लकडी का बत्तन बना रहा हूँ ताकि आप लोग जब बुड़े हो जाओगे तो मैं उसमें आपको खाना दे सकूँ अपने नादान बेटे द्वारा दी गई या सहज बात दोनों के दिल में तीर की तरह उतर गई दोनों एक दुसरे का चेहरा निहारने लगे बिना कुछ कहे ही दोनों की आखों में पानी आ गया और उन्हें अपने भविशर की किताब अपने आखों के सामने खुलती हुई नजर आई उन्हें समझने में ज्यादा दे नहीं लगी कि अब उन्हें आगे क्या करना पड़ेगा अगले दिन कमरे के कोने से वो पुराना मेज हट गया और अब बुढ़ा पिता और बाकी का परिवार साथ मिलकर फिर से खाना खाने लगे बुढ़े की कमजोरी की वज़े से हो रही गलतिया भी अब किसी को नहीं चुराती थी यह कानी हमें यह वताती है हर पत्ता जो आज हरा है वो कलक सुखेगा और डाली से नीचे भी गिरेगा इसलिए हमें अपने बड़े बुढ़ों का हमेसा ख्याल रखना चाहिए और हमें हमारे माता पिता और बुजुर्गों के साथ वेसा ही वेवार करना चाहिए जैसा हम चाहते की हमारे बुढ़े होने के बाद हमारे वच्चे हमारे साथ करे